जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? I wish बढ़िया होंगे। तो भाई अभी पीछे से एक न्यूज़ सुनी होगी तुमने कि जो इजराइल है उसने क्या किया है, गाजा पट्टी को दो भागों में डिवाइड कर दिया। ना होगा, फेमस न्यूज़ है भैया। प्रॉब्लम यह है कि मैंने एक शॉर्ट बनाया था और उस शॉर्ट में कुछ बच्चों की कमेंट थी कि सर आप इस पर थोड़ी एक वीडियो भी बनाओ, शॉर्ट वीडियो भले ही हो, और एक खुल के अपने व्यूज में रखने की कोशिश करूंगा कि क्या फिलहाल हो रहा है और स्थिति कैसी बन रही है और मेरे अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। इन सभी चीजों पर थोड़ा सा क्या करूंगा, बात करूंगा, ठीक है ना? ठीक है भैया। पहली चीज, अभी आप लोगों ने न्यूज में क्या देखा? न्यूज में देखा कि जो इजराइल है उसने आधी गा, गाजा पट्टी को दो भागों में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। How Israel has cut Gaza into parts, दो भाग में किस तरीके से। अब ये पूरी की पूरी गाजा पट्टी है सर, ये पूरी की पूरी, और इस गाजा पट्टी के अंदर तुम्हें ये धुआं दिख रहा होगा, दिख रहा है धुआं, ये धुआं, तो समझ जाओ ये धुआं है किस का। भाई आज से लगभग चालीस दिन पहले एक लड़ाई शुरू हुई। हमास जो कि एक आतंकवादी संगठन है उसने किस पर अटैक कर दिया था? इजराइल पर। अब चूंकि हमास तो एक आतंकवादी संगठन है जो किसके अंडर है? फिलिस्तीन के, तो विवाद हमास और इजराइल के बीच में था, लेकिन अब यह विवाद इजराइल और फिलिस्तीन के बीच है और भैया बहुत ही भयंकर रूप लेता जा रहा है, हम सभी को पता है। अब प्रॉब्लम क्या हुई, दिक्कत कहां है? दिक्कत पता है, इजराइल और फिलिस्तीन दोनों पे तो विवाद हो ही रहे हैं, दोनों में तो लड़ाई झगड़े दहरा पर धालात हो ही रही है। इसके साथ साथ भारत के अंदर या दूसरे देशों में भी इसका इंपैक्ट देखने को साफ मिल रहा है, है कि ना भाई। इजराइल में यहूदी सबसे ज्यादा है और फिलिस्तीन पूरी मुस्लिम कंट्री है, तो मुस्लिम लोगों को लग रहा है कि सर इजराइल जो फिलिस्तीन पर अटैक कर रहा है, आक्रमण कर रहा है, वो गलत है। जिस तरीके का काम इजराइल गाजा पट्टी, जिसका कोई दोष ही नहीं है, दोष तो हमास का है, तो इजराइल तो हमास को लपेटेगा ना, और हमास जिनकी आड़ लेगा उसके साथ पिटेंगे। ये सबसे ज्यादा कांड अब हो रहा है। और चूंकि मैंने क्या बताया, फिलिस्तीन मुस्लिम कंट्री है और जो इजराइल है वो यहूदी है, तो मुस्लिम कंट्री जो अदर है उसमें रहने वाले मुसलमान किसको सपोर्ट कर रहे हैं? फिलिस्तीन को। ये हमने अभी हाल ही की न्यूज में देखा। अब क्या चल रहा है फिलहाल उसको समझो। अभी क्या हुआ, ये वो गाजा पट्टी है और ये दो भाग में डिवाइड कर दी सर, यहां पर तुम्हें दिख रहा होगा, ये दो भाग में क्या कर दी, डिवाइड। तो ये गाजा पट्टी, अब देखो इसी गाजा पट्टी को दोनों तरफ से घेरे घेर रहा है इजराइल, यहां से घेर रहा, देखो ये घेरना शुरू कर, ये जो है ना ये अब अंदर घुस रहा है, लेकिन अंदर जाएगा नहीं। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि अगर अंदर जाएगा तो भैया अटैक तो होगा, आक्रमण तो होगा, तो इजराइल को भी तो खतरा होगा, मतलब वो अटैक इजराइल पर भी तो होंगे। तो फिलहाल यहीं पर ही सेना रोक दी, यहीं रुक जाओ, धीरे धीरे अगर जाएगा तो अंदर जाएगा। इसके अलावा ये है सर वो गाजा पट्टी जो बीच से क्या कर दी है, डिवाइड कर दी, या बीच से और आधा भाग। और देखो गाजा पट्टी का भविष्य हम सबको पता है, मुझे ऐसा लगता है कि वो इसराइल के पक्ष में ही जाएगा। अगर देखो आप लोग ना आजकल पता है क्या चल रहा है, हाँ रावण रावण हूं मैं, दशानन खूब चल रहा। लड़की से पूछ लो उसे राम से शादी करनी है रावण, रावण से, तो फिर इजराइल रावण है। अगर तुम्हें बुराई का विरोध करना ही है तो फिर खुल के करो, क्या दिक्कत है? अगर तुम्हें लग रहा है कि इजराइल क्या है, एक बुरा है, इजराइल क्या है एकदम बुरा, मतलब बिल्कुल बेकार, एकदम विरोध है, मतलब एकदम खतरनाक है, सड़ा गला, मतलब सारी बुराइयां हैं उसमें इजराइल में, लेकिन तुम्हें तो बुराई पसंद आ रही है, तो फिर काहे सपोर्ट नहीं कर रहे इजराइल का? तुम्हें तो बुराई पसंद है ना, क्यों नहीं कर रहे सपोर्ट? रावण ही तो है वो, रावण ही तो है, मानो रावण। चलो अगर इतने ही खुल के बोलने वाले हो तो बोलो ना ओपनली। मतलब लड़की बोल रही है मैं रावण से शादी करूं, वो यार कमाल है। कलयुग फिर इसी, इसी का नाम तो कलयुग है। कलयुग, अगर आपकी सोच अच्छी होगी तो फिर कलयुग कहाँ है वो? ये तो फिर सतयुग चल रहा है। तो युग के अकॉर्डिंग सोच बनेगी, तो वही सोच तो बनती जा रही है। जब तक पूरा अधर्म नहीं होगा तब तक धर्म की स्थापना कैसे होगी? जब तक सोच घटिया, गिरी हुई, बेकार नहीं होगी तब तक अच्छी सोच कहां से आएगी? जब तक हजार रावण होंगे तब तक उसके अंदर एक राम कैसे आएंगे? सारा केस तो वही है। अब इसराइल सेलिब्रेट कर रहा था दिवाली पे, क्या कह रहा था भारत को कि भारत हमारे पक्ष में, ऑब्वियस सी बात है, और कई सारी कंट्रीज मान भी चुकी है कि भारत इसराइल की तरफ है। तो मैं ये बोल रहा हूं कि क्यों ना हो, हमारे इंडिविजुअल्स अलग हो सकते हैं, हिंदू और मुसलमानों के विचार अलग हो सकते हैं। लड़ाई विचारों की तो होती है, लड़ाई किस चीज की है? विचारों की तो है। मुसलमान मुसलमान को सपोर्ट कर रहा है, चाहे कुछ भी हो, गलत हो चाहे सही हो, हमें फर्क नहीं पड़ता। अब हमें तो अपने राजनीतिक रिलेशन भी तो देखने हैं, खराब ना हो जाए। क्योंकि मैंने क्या कहा था, इसराइल उस वक्त सपोर्ट किया जिस वक्त किसी ने क्या हथियार, जितनी भी टेक्नोलॉजी हम इसराइल से शेयर करते हैं, इसराइल हमसे शेयर करते हैं, तो क्यों उसका सपोर्ट ना करे भैया? फिलिस्तीन जो कि हर बार पाकिस्तान के मुद्दे, आ, आ, कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान का साथ देता है, हम क्यों करें उसका सपोर्ट? और क्यों करें जब वो हमास जैसे आतंकवादी संगठन का सपोर्ट कर रहा है? अभी देखो तुम न्यूज सुनो और सुनो, देखो यहां पर जरा, इसराइल हमास युद्ध लगभग उनतालीस दिन या लगभग चालीस दिन हो चुके हैं, पंद्रह अगस्त जैसे आज क्या है पंद्रह तारीख है तो उसको मिलाकर। बाइडेन शी जिनपिंग बुधवार को बैठक के दौरान इजराइल संघर्ष पर बात करते हैं व्हाइट हाउस में, व्हाइट हाउस में मीटिंग हुई होगी इनको, और बाइडेन और जो जी जिनपिंग है चाइना, वे दोनों बैठ के बात कर रहे हैं। अब ये जो है ये बाइडेन और शी जिनपिंग ये क्या बैठक करेंगे, ये क्या मुद्दा सुलझाएंगे? लगता है इनके सुलझाने से या सुलझ गया तो इनका नुकसान होगा, बताओ, या सुलझ गया इनका फायदा है? कुछ नहीं है, ये तो सेकने वाले लोग हैं।
सीखने वाले लोग हैं भाई। जैसे हमारे एस जयशंकर से पूछ रहे थे एक रिपोर्टर के, बताओ भैया यूरोप में ये युद्ध चल रहा था जब उसके साथ यूक्रेन के और रशिया के बीच चल रहा था युद्ध, तो उसमें एक ने पूछ रहा इनको जी आप क्यों नहीं बोल रहे हो उस पर फलाना ढिमकाना, तो एस जयशंकर ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया था। उन्होंने कहा था कि यूरोप की जो प्रॉब्लम है, जब एशिया की प्रॉब्लम थी तब वो यूरोप की प्रॉब्लम नहीं थी, तो जब आज यूरोप को प्रॉब्लम है तो वो हमारी प्रॉब्लम नहीं है। सुलझाओ, तुम सारे डेवलप्ड कंट्री हो, विकसित देश हो, और हर बार हर चीज में अपनी चला रहे, सारे ग्रुप इनके बने हुए हैं सर, सारे ग्रुप इनके बने हुए हैं, तो फिर करो ना सर, सुलझाओ, हमारी क्या जरूरत पड़ रही है, तुम सुलझाओ मुद्दे, क्यों नहीं सुलझा रहे हो? क्योंकि पता है रशिया अपना आप में पावरफुल है, इसराइल अपना आप में पावरफुल है, भैया लपेट देगा दो मिनट में, तो नहीं बोलते भैया। यहां देखो नेक्स्ट, अब ये कनाडा का जस्टिन ट्रूडो ये बीच मारा है, ये कह रहा है कि इजराइल किलिंग कर रहा है बेबीज को, बेबीज को मार रहा है। इसका स्टेटमेंट सुनो, स्टेटमेंट सुनो, Israel Hamas was रहा, इजराइल रेड रेड मतलब अस्पताल में रेड मार रहे हैं। इसके अलावा तुम्हें मैं एक स्टेटमेंट सुनाता हूं उसका, कहां गया भैया, ऐड तो किया था, जस्ट मिनट, ये रहा killing of babies, Justin Trudeau बोल रहा है। कनाडा वाला जिसके साथ अभी बच गया बस ये थोड़ा बहुत, ये क्या बोल रहा है कि जो इजराइल, ये जो इजराइल है ये किलिंग ऑफ बेबीज को मार रहा है। अब एक बात बताओ यार, हमें पता है या इजराइल को पता चला कि हमास का जो हेडक्वार्टर है जहां से वो ऑपरेट कर रहा है वो एक अस्पताल में है, या फिर हमास का जो हेडक्वार्टर है, अड्डा है, वो एक आ, इसमें एक स्कूल के अंदर है। तो इस हमास आतंकवादी संगठन ने उन बच्चों को एक तरीके से अपने सामने खड़ा किया हुआ है, उनको एक तरीके से प्रो, एक प्रोटेक्शन शील्ड नहीं होती वो बनाया हुआ है, अस्पताल को भी चाहे कोई स्कूल हो उसको भी। अब प्रॉब्लम ये हो रही है कि भैया युद्ध के अंदर जब होता है कभी भी युद्ध, तो हमारे भारत के अंदर क्या रूल है? हमारे भारत के अंदर रूल है कि जब भी कोई दूसरा देश हम पर आक्रमण करेगा तो हमारा जो आर्टिकल 19 है वो क्या हो जाएगा, प्रतिबंधित हो जाएगा, हमारा फंडामेंटल, यानी कि आप कहीं घूम नहीं सकते, विचार नहीं कर सकते, मतलब कहीं घूम नहीं सकते, विचार विमर्श संघ नहीं बना सकते, कहीं व्यापार नहीं कर सकते, कुछ नहीं करते, सब बंद हो जाएगा। तो इन्होंने पता है क्या किया है हमास आतंकवादी संगठन ने, इसने उन हॉस्पिटल को, उन स्कूलों को क्या कर लिया, कैप्चर कर, और उनके नीचे हेडक्वार्टर बना रखे। तो जब इजराइल बम फेंकेगा तो, तो पूरे हॉस्पिटल पे फेंकेगा भैया। आतंकवादी, आतंकवादी संगठन है सर वहां पर, तो कैसे अब हम भारतीय हैं मान के चलो, हम इंडियंस हैं, हमारी क्या थ्योरी कि भैया दस दुश्मन छूट जाए लेकिन एक बेकसूर को क्या नहीं होनी चाहिए, सजा नहीं होनी चाहिए, या एक बेकसूर मरना नहीं चाहिए। तो जैसी हमारी सोच है हम एक्सपेक्ट थोड़ी कर सकते हैं कि सामने वाले की भी वैसी सोच हो। भैया आपने उन पर अटैक किया है तो बदले में अब आपको झेलना पड़ेगा।
झेलना पड़ेगा आपको, या रोको उसको। भैया हम तो शांति के पक्ष में हैं, हम तो हर वक्त कोशिश करेंगे कि भैया मत करो लड़ाई झगड़े, इससे किसी का भला नहीं हुआ। बच्चे औरतें जितने भी हैं, हर एक इंसान है, हर एक का अपना अस्तित्व वहां पर है, आप उनको कोई भी हम ना पूछो। तो अगर इसराइल नहीं मान रहा है तो आप मान जाओ यार, सिंपल सी बात। अगर इसराइल नहीं रुक रहा है तो आप रुक जाओ ना, इसराइल खुद खुद ब खुद रुक जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन नहीं, उधर से हमास भी आतंकवादी संगठन मतलब वॉर कर, अटैक कर रहा है इसराइल पे। जब आपको पता है जन धन की इतनी हानि हो रही है तो रुक जाओ ना यार। अब इसराइल, आप उसको हल्के में ले रहे हो, चारों तरफ दुश्मन कंट्री से घिरा हुआ है वो, क्या उसको इतनी इजीली आप कर दो करते हो क्या ध्वस्त? पानी पिला देगा घुटनों पर, नहीं मान रही। अब गुस्से का मतलब तो फिर यही होगा ना, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि जब दोनों तरफ युद्ध चल रहे हो तो कोई एक युद्ध अपनी इंसानियत को दिखाए, वहां के लोगों को ना मारे, मरेंगे सर। इसराइल की तरफ से भी मरे हैं और फिलिस्तीन की उधर से मरे हैं। अब उनका उद्देश्य तो हमास आतंकवादी संगठन को खत्म करना है, अब उसके बीच में उनका जो भी आएगा तो मारेंगे भैया, क्योंकि उनके लोगों को मारा गया है। लेकिन एक बात ध्यान रखना, इसराइल और फिलिस्तीन के बीच जितने भी विवाद चल रहे हैं, कृपया कर हर एक सोर्स की अच्छे से जानकारी प्राप्त करें और फिर उसको शेयर करें। जैसे हाल ही में एक आ, महिला था कि हमास आतंकवादी संगठन ने उस महिला को क्या किया, कैप्चर किया, उसको क्या कर लिया, मतलब उसको एक बंदी बनाया और उसे तीन दिन तक भूखा रखा और तीन दिन बाद उसको एक मांस खिलाया और वो मांस उसकी बच्ची का था। लेकिन लिटरली जब मैंने थोड़ा देखा तो ये न्यूज़ आई कि वो फेक है, वो महिला किसी दूसरी कंट्री की है और वो दूसरा केस है, उसको इससे जोड़ दिया। तो इनसे कृपया आप बचें, क्योंकि ये नफरत फैलाने वाले क्या है, असामाजिक तत्व है और फैलाएंगे। तो आप भारत के अंदर खड़े होकर भारत का ही विरोध नहीं करेंगे कि भैया वो फिलिस्तीन का सपोर्ट करे, मर्जी है यार। हमारे यहाँ कितना कत्लेआम हुआ है, चौदह अगस्त की रात को आप देख लो, पंद्रह अगस्त की रात को देख लो आप, जब आज़ाद हुआ था क्या कत्लेआम हुआ था, कौन सा देश सपोर्ट करने के लिए आ गया था, कौन सी मुस्लिम कंट्री हमारे पास आ गई थी कि भैया मैं तुम्हारे साथ हूँ, फलाना ढिमकाना हूँ। कितने काटे थे सड़ेआम ना, बच्चे रेप कर रहे थे, माता पिता खुद अपने बच्चों को क्या दे रहे थे, जहर दे रहे थे कि बेटा खा ले। तब कहां थे ये, तब क्यों नहीं सपोर्ट कर रहे थे, तब क्यों उसको गलत क्यों नहीं ठहरा थे, बताओ जरा। और आज आपके साथ ये हो रहा है तो आप ये चाहते हो कि हम उनका सपोर्ट करें, क्यों करें भैया? मतलब आप भारत में जितने भी घटनाएं उसको भूल रहे हो, आप खुद कट्टर हो और आप चाहते हो कि हम अपनी कट्टरपंथी को हटाकर इंसानियत अंदर लाए और दूसरे का सपोर्ट करें।
ये तो वही बात होगी, सवाल भी आपका जवाब भी आपका, ऐसे कैसे हो जाएगा सर, हो ही नहीं पाएगा। तो ये सारी चीज़ें जिन पर है भैया, मैं अगर अपनी सोच बताऊं तो मैं शांति की तरफ हूं, मैं चाहता हूं कि दोनों के झगड़े क्या हो जाए, खत्म हो जाए। लेकिन सर अगर आप सपोर्ट ही चाहते हो तो फिर मैं सपोर्ट इसराइल का ही करूंगा, क्योंकि शुरुआत दूसरी तरफ से हुई है। सिंपल सी है बात। कहते हैं कि ताली दोनों तरफ से बजती है, ठीक है बजे, पर शुरुआत उधर से हुई है तो भैया इसराइल के सपोर्ट में है। मैं तो हूँ थोड़ा बहुत कि भैया इसराइल ठीक है अपनी जगह, लेकिन उसे रुक जाना चाहिए या वही मान जाए, सिंपल सी बात है। लेकिन जब आप उसको टॉर्चर करोगे, उसके ऊपर बम फेंकोगे और फलाना ढिमकाना शुरुआत ही करोगे तो भैया फिर तो हो जाएगा, उसमें तो फिर मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। अब आप खूब गाली देना, खूब बकना, मेरे को फर्क नहीं पड़ता जरा सा भी। जिस तरीके से आप भारत के अंदर रहते हो फिलिस्तीन का सपोर्ट कर रहे हो, इस तरीके से मैं भारत के अंदर रहते हुए इसराइल का सपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। खूब गाली देना, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। भगवानों को भी लोग गाली देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, समझे नहीं समझे। तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, तेईस लाख की आबादी में दो तिहाई से अधिक लोग अपना घर छोड़कर भाग गए हैं। यार जब तुम्हें पता है जनधन की इतनी हानि हो रही है तो यार रुक जाओ ना, सामने वाला नहीं रुक रहा है, आप ही रुक जाओ कि भैया खत्म करो, हम हमास आतंकवादी संगठन को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, हम इसको अलग रख देते हैं, क्यों नहीं कर रहे हो? अब ये ट्रूडो, बाइडन, शी जिनपिंग, बोलो जाओ कितने भी यार, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर भाई ऑब्वियस सी बात है, जैसे रशिया और यूक्रेन था, दोनों के बीच विवाद हुए तो उनके अंदर क्या हुआ, वहां पर आर्थिक जो तंगी थी वो पैदा हो गई, तो उनके सामान सस्ते हो गए, इसलिए उनको बेचना पड़ा सस्ते में। तो यूरोप कंट्री तो चाहेगी ना कि सामान सस्ते में मिले हम और उसे महंगे में बेचे। हमारे यहाँ की जितनी भी पेट्रोलियम कंपनीज थी सब पे यही तो आरोप लगा था, गवर्नमेंट पे आरोप लगा था कि आप रशिया से सस्ता, सस्ता तेल बेच रहे हो और यूरोप में महंगा बेच रहे हो। तब हमारे विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने कहा था कि भैया हम नहीं बेच रहे, प्राइवेट कंपनीज बेच रही हैं और वो अपना प्राइस खुद निर्धारित कर सकती हैं, हमें तो टैक्स मिलता है, बात खत्म। तो सिंपल सा यार पॉइंट है, इसमें लड़ाई झगड़े की तो कोई, तो ये किलिंग ऑफ बेबी ये भड़काने वाली चीजें हैं और कुछ नहीं है, दैट्स इट, इससे अलावा इसका और कुछ नहीं है। तो ये देखो अभी यहां पर एक अल शिफा हॉस्पिटल नाम का है जिस पर अभी इसराइल ने क्या किया था, अटैक किया था, मतलब उसके नीचे कह रहे थे कि उसका हेडक्वार्टर है और पुख्ता सबूत के साथ उन्होंने बोला है। जबकि फिलिस्तीन वाले क्या बोल रहे हैं कि ये जो है ये बच्चों को टारगेट कर रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं। अब उस हॉस्पिटल के अंदर बच्चे भी भर्ती थे। देखो सैड न्यूज़ है और मैं अपनी भावनाएं रखता हूं इनके पक्ष में कि भैया ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन एक युद्ध में वो कुछ नहीं देखेगा भैया कि कौन बच्चा है, कौन बूढ़ा है, कौन औरत है, कौन क्या है, कुछ नहीं देखेगा। अगर सामने वाला नहीं झुक रहा है तो इनके लिए आप ही झुक जाओ सर, लेकिन नहीं, नहीं झुक पाएंगे कि रीढ़ की हड्डी में दर्द है, झुकेंगे तो और ज्यादा होगा, हाँ कि ना। तो ये अस्पताल था जिस पर अभी अटैक किया था, रेडी की थी जिस एक बम भी फेंक दिया था अगर आपने देखा हो तो। आ, इसमें इमेज लगा नहीं पाया वरना मैं आपको दिखाया था। ये देखो, doctor says as Israel forces enter Al Shifa, यानी कि जो वो अस्पताल था उसके अंदर इजरायली आर्मी क्या कर गई थी, एंटर कर गई थी और खूब मतलब जो वहां पर आतंकवादी रहे होंगे उनको मारा होगा भैया।
तो सर आप समझो, एक लड़ाई और झगड़े से हमेशा दूसरों से पहले आपके हाथ चलेंगे या आपका नुकसान होगा। अक्सर किसी को मारना आखिरी उपाय होता है, लेकिन मारने वाले से बड़ा बचाने वाला होता है। ट्रस्ट मी, हमारे राम जी कहते हैं बात। तो हमने कभी किसी पर आक्रमण किया ही नहीं है, इतिहास है, आप उठा के देख लीजिए सर। लेकिन शांति के साथ हमेशा रहे हैं और मैं चाहूँगा कि इसराइल और फिलिस्तीन के बीच चल रही है विवाद सॉल्व हो जाए, ख़त्म हो जाए। लेकिन शुरुआत अगर वो नहीं कर रहे हैं तो सर आप ही कर दो, सिंपल। तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, बाकी आप जो इच्छा जो लिखना चाहो। ठीक है सर, मिलेंगे किसी एक ऐसे ही मुद्दे पर, बात करेंगे, विचार रखेंगे, शेयर करेंगे अपने थॉट्स और बताएंगे, उनको सही भी करेंगे। ऐसा नहीं है कि भैया मेरे थॉट्स बिल्कुल ही सही होंगे और।